हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, अभी हम daily news and current affair का एक और चैप्टर करने वाले हैं। तो आज के लिए कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं वो हम डिस्कशन करेंगे। तो साथियों, उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ें समझ आएंगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए कि अभी हमारा प्रसन्नता रैंकिंग आया है, मतलब विश्व में जो सबसे प्रसन्न देश हैं उनकी रैंकिंग आई है। तो साथियों, इसमें फिनलैंड पहले नंबर पर है। अब क्वेश्चन आ सकता है किसी भी आगामी एग्जाम में कि जो प्रसन्नता रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन है, पहले पायदान पर कौन है, तो फिनलैंड पहले स्थान पर है। इसके बाद बात आती है कि इंडिया कौन सी पोजीशन पर है। तो साथियों, ये एक बहुत चौंकाने वाली बात है कि इंडिया 140वें नंबर पर है, मतलब 140वें नंबर पर इंडिया की पोजीशन है, जो पाकिस्तान से भी नीचे है। मतलब बहुत ही दुखद बात है कि इंडिया की पोजीशन इस रैंकिंग में, प्रसन्नता रैंकिंग में पाकिस्तान से भी नीचे है। इसके बाद और इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आईसीएफ चेन्नई दुनिया का सबसे बड़ा रेल कोच निर्माता बन गया है। मतलब जो रेल कोच बनते हैं उसमें आईसीएफ चेन्नई दुनिया का सबसे बड़ा रेल कोच निर्माता बन गया है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आईसीएफ चेन्नई, तो आप ध्यान रखें। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है कि कजाकिस्तान की जो राजधानी है उसको बदल दिया जाएगा। तो बता देना चाहता हूं, अभी जो कजाकिस्तान की राजधानी है वो क्या है? अस्ताना है। लेकिन इसको बदलकर क्या रखा जाएगा? नूर सुल्तान। नूर सुल्तान उनके राष्ट्रपति के नाम पे इसे रख दिया जाएगा, नूर सुल्तान। तो आप ध्यान दें, अभी कजाकिस्तान की राजधानी क्या है? अस्ताना, और इसे बदलकर क्या रखा जाएगा? नूर सुल्तान। इसके बाद साथियों, आपको बिल्कुल पता होगा, मनोहर पर्रिकर, उनका निधन हो गया था, गोवा के वो CM थे। तो अभी गोवा के नए CM के रूप में चुना गया है। किसको चुना गया है? प्रमोद सावंत को। मतलब प्रमोद सावंत गोवा के CM बने और मनोहर पर्रिकर पहले CM थे, उनकी मृत्यु हो गई थी कैंसर के कारण। तो साथियों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आप लोगों के लिए, और ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो अभी हम कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन पर थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। तो अभी एक सर्वे आया है मैं आपको बता देता हूं, शोध अनुसंधान से एक बहुत बड़ा सर्वे आया है, अगर आप ज्यादा गर्म चाय पीते हैं तो हो जाइए सावधान। साथियों, एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, अगर आप ज्यादा गर्म चाय पीते हैं तो हो जाइए सावधान, क्योंकि इससे कैंसर का खतरा बढ़ रहा है। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, ज्यादा गर्म चाय पीने से कैंसर का खतरा बढ़ रहा है। तो अगर आप ज्यादा गर्म चाय पीते हैं तो आपके लिए खतरा है, आप संभल जाइए। जी हाँ साथियों, अभी सर्वे आया है कि अगर आप नियमित तौर पर 75 डिग्री सेल्सियस या उससे ज्यादा तापमान तक गर्म चाय पीने वाले हैं तो आपको खतरा है कैंसर का। साथियों, इससे क्या है कि नली की जो मतलब नली है, तो खाने वाली जो नली है उसका कैंसर बढ़ सकता है, बन सकता है, तो इससे आपको दिक्कत हो सकती है, तो आप पहले ही सावधान हो जाइए। तो साथियों, ये अपडेट है आप लोगों के लिए। उम्मीद करता हूं कि सारी चीजें आपको समझ आई होंगी और हमने बहुत ही कम टाइम में काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कर लिए जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक चीज और बता देता हूं आपको, पाकिस्तान कंगाल हो चुका है। जी हां, अब सरकारी जो संपत्तियां हैं उनको बेचकर अपना कर्ज चुकाएगा। जी हां, 27 खरब रुपए का कर्ज हो चुका है पाकिस्तान पर। और देखा जाए तो मतलब अभी क्या है कि सरकारी जो संपत्तियां हैं उनको बेचकर कर्ज चुकाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि काफी टाइम पहले जो मतलब पुराने पीएम थे पाकिस्तान के, उनकी भैंसों को भी बेचा गया था, नीलाम किया गया था। तो ऐसी कंडीशन हो चुकी है पाकिस्तान की। तो पाकिस्तान को जरूर इंडिया के साथ इन, इंडिया से मतलब माफी मांग के सहायता मांगनी चाहिए। और जैसा कि इंडिया हमेशा से ही एग्री रहता है कि किसी की भी हेल्प करने के लिए, तो पाकिस्तान को जरूर इंडिया से माफी मांग के सहायता मांगनी चाहिए और जो आतंकवाद है उस पर मिलकर चलना चाहिए। तो जी हाँ साथियों, ये अभी अपडेट्स हैं आप लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ सारी चीजें समझ आई होंगी। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।